mithun chakraborty को Dada saheb phalke award मिलने की घोषणा जब से हुई है तब से पूरे bollywood में एक सन्नाटा और मातम सा पसरा हुआ है, क्योंकि mithun chakraborty को अभी तक किसी भी बड़े स्टार या सुपरस्टार ने अपने सोशल मीडिया पर बधाई नहीं दी है। जबकि अगर कोई और एक्टर कोई छोटा अवार्ड भी हासिल करता है तो ये लोग अपने पोस्ट में उसकी बढ़ चढ़ कर तारीफ़ करते हैं। यहाँ तक कि Amitabh bachhan ने भी अभी तक mithun chakraborty को अवार्ड दिए जाने पर अपनी प्रतिक्रिया सोशल मीडिया पर नहीं दी है। bollywood के बड़े कलाकारों में से सिर्फ अक्षय कुमार ने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर mithun chakraborty के लिए एक लंबा पोस्ट लिखा और mithun chakraborty को बधाई दी है, क्योंकि वह mithun chakraborty के फ़ैन भी रह चुके हैं और उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया भी है कि वो mithun chakraborty को अपना गुरु भी मानते हैं। इसके अलावा अनुपम खेर ने अपने फेसबुक अकाउंट से mithun chakraborty को बधाई भरा पोस्ट लिखा है। mithumda की बहुत बहुत जय हो, dadasaheb phalke award की बहुत सारी शुभकामनाएं।
इसके अलावा
हेमा मालिनी ने अपने एक्स ट्विटर हैंडल से mithun chakraborty के लिए एक पोस्ट लिखा और अपनी खुशी जाहिर की है और उन्होंने बताया कि mithun chakraborty ने अपने एक्शन फिल्मों से और डांसिंग फिल्मों से ये साबित कर दिया कि उन्हें ये अवार्ड मिलना ही चाहिए था। बाकी bollywood का कोई भी छोटा बड़ा अभिनेता अभी तक mithun chakraborty के लिए अपने इंस्टाग्राम या फेसबुक अकाउंट पे कोई भी पोस्ट लिखकर बधाई नहीं दी है। तो इससे साफ पता चलता है कि bollywood वाले किस तरह से mithun chakraborty से चिढ़े हुए हैं और उनके इस अचीवमेंट से काफ़ी परेशान नज़र आ रहे हैं। लेकिन फिर भी mithun chakraborty ने ये अवार्ड अपने नाम कर ही लिया, जबकि mithun chakraborty को bollywood की तरफ से कोई भी बड़ा अवार्ड कभी भी नहीं दिया गया। जब भी mithun chakraborty की कोई बेहतरीन फिल्म बहुत बड़ी सुपरहिट साबित हुई तो फिल्म फेयर वालों ने हमेशा से कपूर्स या Amitabh bachhan जैसे गैंग्स को ही अवार्ड से नवाजा था और mithun chakraborty को हमेशा से साइड कर दिया जाता रहा था। तो आज mithun chakraborty ने इस सबसे बड़े अवार्ड को हासिल करके सभी छोटे अवार्ड्स को साइड में लगा दिया है। तो ये है mithun chakraborty के द्वारा उनके पूरे कैरियर में किए गए बेहतरीन काम और उनके संघर्ष के लिए बहुत बड़ी सफलता का जीता जागता सबूत। mithun chakraborty बहुत ही खूबसूरत और आकर्षक दिखने वाले अभिनेता हैं। उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनका हेयर स्टाइल, उनकी आंखें, उनकी स्माइल, हर एक चीज़ बहुत ही बेहतरीन नज़र आती है। लेकिन फिर भी bollywood में से बहुत से बड़े डायरेक्टर्स और एक्टर्स ने mithun chakraborty को भद्दा और बदसूरत हीरो का टैग लगाने से नहीं चूके, लेकिन फिर भी वो mithun chakraborty का कुछ बिगाड़ नहीं पाए। mithun chakraborty अगर खूबसूरत और आकर्षक नहीं दिखते तो करोड़ों लोग उनके फैंस नहीं होते। रसिया जैसे गोरे दिखने वाले देश mithun chakraborty के एक तरफ से फ़ैन हो गए थे और भी ना जाने कितने देश हैं जहां पर mithun chakraborty की बहुत ही बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है और लोग mithun chakraborty को भगवान की तरह पूजते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.